जय श्री कृष्णा दोस्तों, आज हम बनाएँगे यूपी बिहारी स्टाइल आलू की कुरकुरी भुजिया। तो इसे बनाना बहुत ही आसान है। इसे हम बिना मसालों से बना के तैयार करते हैं। सिर्फ़ हल्दी और नमक बस दो ही मसाले चाहिए होते हैं और बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होते हैं। और आप इसे 10 मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं। यूपी बिहार में इसे हर घर में बनाया जाता है। बहुत ही सिंपल रेसिपी है और बहुत ही जल्दी बनने वाली है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हम लिए हैं छः आलू। तो छः मीडियम साइज़ के हम आलू लिए हैं। इसे हम अच्छे से छील के वॉश कर लिए थे और इसे हम पानी में रख दिए थे ताकि ये काले ना पड़े। और अब हम इसे कट कर लेंगे। तो इस तरह से एक एक आलू को उठाएँगे और इसे हम पतले पतले साइज़ में एकदम भुजिया को कट कर लेंगे। तो इसे स्टिकी स्टाइल में कट कर रहे हैं। तो इस तरह से लंबे लंबे साइज़ में कट करेंगे। तो पहले हम चिप्स की तरह कट कर लेते हैं और इसे एकदम से लंबे लंबे साइज़ में पतले पतले साइज़ में कट करना रहता है। तो इस तरह से एक एक आलू को हमें कट करना रहता है और आप देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से हमारा आलू जो है कट रहा है। तो इसे आप एक साइज़ में एक शेप में कट कीजिएगा और इसे हम एकदम लंबे लंबे साइज़ में स्टिक की तरह कट करके तैयार किए हैं पतले पतले। तो इसी तरह से एक साइज़ में सारे आलू को हम कट करके तैयार कर लेंगे सारे आलूओं को। तो ये जो रेसिपी है हमारे यूपी बिहार में हर घर में बनता है और इसके बिना खाना अधूरा सा लगता है, कितना भी प्रकार बना लो लेकिन आलू का भुजिया अगर ना मिले तो फिर लगता है अधूरा सा लगता है खाना। तो ये तो ज़रूर सा बनता है हमारे यूपी बिहार में, बहुत ही फेमस है आलू की भुजिया। तो इस तरह से हम पतले पतले साइज़ में सारे आलूओं को कट कर लिए हैं और अब हम इसे पानी में डाल लेंगे और डालने के बाद हम इसे दो से तीन पानी से अच्छे तरीके से इसे धोकर साफ़ कर लेंगे ताकि इसका जो भी मिट्टी डस्ट होगा वो साफ़ हो जाए अच्छे तरीके से। तो इस तरह से दो से तीन पानी से हम धो के तैयार कर लिए हैं, आप देख सकते हैं पानी हमारा एकदम क्लीन हो चुका है। तो इस तरह से अब हम इसे एक थाली में निकाल लेंगे। तो इसे हम जाली वाली थाली में निकाल लिए हैं। आप चाहे तो स्टेनर में भी निकाल लीजिए और इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ दीजिए ताकि इसका पानी अच्छे तरीके से निकल जाए, ताकि जब हम भुजिया बनाएँ तो ये चिपके नहीं। और इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। और चलिए अब हम इसे बना लेते हैं। तो कढ़ाई लेंगे, उसमें हम डालेंगे पाँच से छः चम्मच सरसों का ऑयल डालेंगे। तो भुजिया सरसों के ऑयल में ज़्यादा टेस्टी बनता है। और साथ में हम आधी चम्मच जीरा डाल लेंगे, दो सूखी मिर्ची डाली है और साथ में हम चार हरी मिर्ची बारीक कट करके डाले हैं। तो मिर्ची आप अपने अनुसार रखिएगा। और जैसे ये चटक जाए तो फिर हम इसमें आलू को डाल लेंगे और फिर इसे हम अच्छे से चला लेंगे। तो एक बात ध्यान दीजिएगा, जब भी आप आलू के भुजिया को डालिएगा तेल में तो तेल अच्छी तरह से गर्म होना चाहिए, एकदम धुआंधार तेल हमारा गर्म होना चाहिए, तभी आप आलू को डालिएगा। अगर आपका तेल जो है हल्का सा भी गर्म रहेगा तो आलू का भुजिया आपका अच्छे तरीके से बनकर तैयार नहीं होगा। इसलिए तेल को गर्म होना बहुत ही ज़रूरी रहता है। इसलिए जब तेल अच्छे तरीके से गर्म हो जाए फिर आप डालिएगा। और डाल के इसे पाँच मिनट तक हम भून लिए थे और भूनने के बाद इसमें हम डाल ले रहे हैं आधी चम्मच हल्दी। तो हल्दी पाउडर आधी चम्मच हम डाल के इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसमें हम बिना मसाला का बनाने वाले हैं भुजिया। आप चाहे तो हल्का हल्का मसाला डाल के बना सकते हैं, लेकिन ये सिंपल तरीके से जो भुजिया बनती है ना बहुत ही टेस्टी लगती है। और ये हमारे यूपी बिहार में बनता है, सिर्फ हल्दी और नमक से ही बनता है। भुजिया में मसाले तो पड़ते नहीं हैं, लेकिन अगर आप मसाला खाना चाहते हैं तो आप इसमें हल्का हल्का मसाला पाउडर ऐड और भी ऐड कर सकते हैं।
और इसे अच्छे से हम चलाते हुए भूनेंगे और आँच का फ्लेम एकदम से हाई फ्लेम रखेंगे। स्लो फ्लेम पे इसे नहीं बनाएँगे हम। हाई फ्लेम पे हमारा भुजिया जो है एकदम क्रिस्पी और करारा सा बनकर तैयार होता है और ये आपस में चिपकते नहीं है और एकदम खिली खिली सी भुजिया हमारा जो है बनकर तैयार हो जाता है। और साथ में हम स्वाद अनुसार नमक डाल लेंगे तो आधी चम्मच हम नमक डाल ले रहे हैं और इसे हम अच्छे से चला लेंगे। और बीच बीच में चलाते हुए हम इसे 10 मिनट तक अच्छे तरीके से पकाते हैं और ये ऊपर से हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने लगे और आलू जो है हमारा अच्छे तरीके से पक जाए तो ये लीजिए हमारा भुजिया जो है बनकर तैयार हो जाता है। तो इस तरह से हम पाँच से सात मिनट तक अच्छे से चलाते हुए इसे पकाते हैं। और ये भुजिया जो है बहुत ही टेस्टी लगता है। इसे आप पराठे, पूरी या फिर आप दाल चावल के साथ खाइए, बहुत ही मज़ेदार लगता है। और आप देख सकते हैं हमारा भुजिया जो है बनकर तैयार हो गया है। ऊपर से हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुका है और अच्छे से क्रिस्पनेस आ गया है इसमें। तो अब हम भुजिया को किनारे किनारे कर देंगे ताकि बीच में हमारा ऑयल जो भी है वो ड्रेन होके निकल जाए, एक्स्ट्रा ऑयल जो भी रहेगा भुजिया से निकल जाएगा। तो इस तरह से किनारे किनारे कर देंगे भुजिया को और पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि सारे ऑयल जो है बीच में आ जाए और फिर हम इसे एक प्लेट में निकाल ले रहे हैं। और आप देख सकते हैं कितने परफेक्ट तरीके से हमारा आलू का भुजिया जो है बनकर तैयार हो गया है। तो इसे हम तेल से ड्रेन करते हुए निकाल लेंगे और आप देख सकते हैं बीच में कितने अच्छे तरीके से सारे तेल जो है आ चुके हैं और हमारा भुजिया ये देखिए बनकर कितने अच्छे तरीके से तैयार हो गया है। एकदम कुरकुरा सा भुजिया जो है बनकर तैयार हुआ है। तो इसे आप पराठे, पूरी या फिर चपाती के साथ खाइए, बहुत ही मज़ेदार लगता है। और इसे हम अब सर्व करेंगे पूरी के साथ में। तो इस तरह से सर्विंग प्लेट में हम लगा ले रहे हैं। तो अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना नहीं भूलिएगा। और इस तरह से अपने घर में आलू की भुजिया बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इसे हम दही, अचार और पूरी के साथ सर्व करने वाले हैं। तो इस तरह से अपने घर में आलू की भुजिया बना के गर्मा गर्म पूरी पराठों के साथ सर्व कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है और घर में सभी सदस्यों को बहुत ही पसंद आने वाला है। तो मैं मिलूँगी आपको एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।